हमारे लिए भी PhD खतम करना अब academic responsibility कम है political responsibility जादा है क्योंकि इतनी बार सबसीडी सबसीडी कही गई है तो हम लोग भी सोच रहे हैं कि एक अच्छा सा PhD सम्मिट कर दें फिर देखते हैं फिर सबसीडी के PhD का होता क्या है आज इस सेशन को हम सारे students लोग chair कर रहे हैं ये भी unprecedented है उमर अक्सर हम लोग उधर होते थे और आप लोगों को सुन रहे होते हैं तो साइद आप लोगों ने इस बात को समझ लिया है कि हमको सुनना क्यों जरूरी है क्योंकि हमारे उपर जो हमला हो रहा है साइद हमको सुनने के बाद इस बात का पता लगाया जा सके कि आगे हम लोगों को करना क्या है और idea of India में जोरना क्या है क्योंकि इस देश में दो तरफा लडाई है दो तरफा लडाई इस माइने में है कि आपको सिर्फ education को बचाना नहीं है आपको education को बनाना भी है देश को सिर्फ बचाना नहीं है देश को बनाना भी है इसलिए दोहरी लडाई है दोहरी लडाई की जब हम बात करते हैं निश्ची तोर पे इसकी शुरुवात आज नहीं हुई है काफी पीछे जाकर के इसको देखना परेगा और आज जब अगर हम अंबेतकर गांधी, भगत सिंग, पेडियार, फूले, कभीर, गुरुनानक तमाम लोगों का नाम ले रहे हैं तो इसकी जरूरत क्यों पर रही है कहां तो तेथा चिरागां हर एक घर के लिए कहां चिराग मयसर नहीं सहर के लिए जो लोकतंत्र जो संबिधान हम आज़ादी के बाद बनाए थी जिसमें हमने बहुत सारे सपने देखे थे, बहुत सारे मूल हम लोगों ने अपनाये थे उस सम्विधान के अंदर, आज वही खत्रे में है, आज उसी को बचाना एक चुनोती बन गई है, तो उससे आगे जा करके हम क्या करेंगे, साइज उसको सोच नहीं पा रहे हैं, लेकि बूर्जुवा डेमोक्रेसी ही बचने वाली नहीं है, सोचलिस्ट डेमोक्रेसी का तो दूर दूर तक पता नहीं है, बूर्जुवा डेमोक्रेसी को ही खुद बूर्जुवा जी खतम करना चाहती है, खुद कैपिलिजम जो है, जिस डेमोक्रेसी को लेकर के आया था, उस beyond जा करके socialist democracy का imagination क्या होगा इस बात को साथ हम सोच नहीं पा रहे हैं और इस बात को हम तब भी नहीं सोच पा रहे थे जब ये situation आज से 20 साल 30 साल पहले था देश के अंदर दुनिया के अंदर उस वक्त भी साथ इसी तरीके का seminar हुआ होगा उस वक्त भी कुछ लोग आ करके बो पहले लरना है और किस से बाद में लरना है कौन बरा दुस्मन है और कौन छोटा दुस्मन है छोटे दुस्मनों के साथ दोस्ती करके कैसे बरे दुस्मन को हराया जा सकता है इस स्टेजी में हम अकसर फेल कर जाते हैं और जो हमारा सुधता बाद है 100% प्योर ये हमको बार- हम यहाँ पे बैठे हुए लोग हैं एक ही बात कर रहे हैं लगभग लेकिन पॉलिटिकल ही हम एक दूसरे से डिफरेंस रखते हैं हम लोग अलग-अलग संगाठन के लोग हैं माक्सिजम को लेकर के अलग-अलग समस्दारी है अगर ऐसा नहीं होता तो इस देश के अंदर सस् विखने तरीके का माक्सबाद लिखा गया है आज हम इसे समय में हैं कि अपने डिफेरेंसे गरेंस से ब्रैकेट को कम ध्यान में रखें अपनी यूनिटी जहां बन सकती है उसको ज्यादा ध्यान में रखें यह समय आज हमारे सामने आया है aan एंप इसी हॉल में साथ वह बा सिर्फ Communist Party नहीं होता है। जब हम Left कहते हैं तो Left का मतलब सिर्फ और सिर्फ लाल ज्हंडे वाले लोग नहीं होते हैं। उन्होंने कहा था इस देश में अगर हम Left को देखेंगे तो उसका तीन स्ट्रीम है। एक Social Justice का force है। दूसरा Socialist लोग हैं और तीसरा Communist लोग हैं। जब हम दूसरी कोई Political Party नहीं बचेगी जो इस दारे में ना आज है। यह जो हमारा Political Formation है। इस Political Formation को हमको Cemented करने की जरूरत है। इसको मजबूत करने की जरूरत है। अगर हम इसको मजबूत नहीं करेंगे तो सायद जो है हमारे पास हम उसको भी नहीं बचा पाएंगे। और इसको आगे ले जाकर बेहतर बनाने का जो हमारा सपना है, वो सपना ही रह जाएगा। यह परिस्थिती यह चुनोती आज हमारे सामने है। इसी लिए पूरे देश के अंदर जो एक माहौल बना है, उसमें जो सबसे महतपूर्ण सवाल है, वो सवाल क्या है? वो सवाल है सिक्षा को बचाने का सवाल। लेकिन सिक्षा पर यह हमला आज नहीं हुआ है, सिक्षा पर यह हमला बहुत पहले शुरू हो गया था। सवाल यह है कि खुद को कमुनिस्ट कहने वाले लोग, खुद को प्रोग्रेसिव कहने वाले लोग, खुद को डेमोकर्टिक कहने वाले लोग तब क्या कर रहे थे? यह बहुत ब़़ा सवाल है। जो राजनितिक आंदोलन हुआ और जो राजनितिक पार्टियां आपने आपको प्रोग्रेसिव कहती हैं, उन्होंने कभी भी सिक्षा को एक राजनितिक सवाल नहीं बनाया। वाले लोग थे, उनको ध्यान नहीं आया कि आज स्टेट उन्वस्टि की बारी है, कल सेंटर उन्वस्टि की बारी आये कि. धीरे धीरे करके इस देश के अंदर एजुकेशन को बरवाद इसलिए किया गया है, क्योंकि एजुकेशन के थुरू ही आप आप आइडिया आफ को समझ पाते हैं, और आइडिया अफ इंडिया में कुछ बुनियादी चीजें हैं आज हमारे सामने, जिसको हमको समझना पाते हैं, आप कहते हैं, हम भारत के लोग हैं, बसुधैब कुटुमबकम, बहुत अच्छी बात है, बसुधैब कुटुमबकम, फर किस से लरने के लिए आप 6,000 करोड में लराकु विमान खरीद कर लाए हैं, किस से युद करना है, भारतिय संस्कृति का गुनगान गा रहे हैं, भारतिय परमपड़ा का गुनगान कर रहे हैं, तो भारत में तो सहंशीलता रही है, मिल्टिंग पॉट अफ रेस कहा जाता है हिंदुस्तान को, दुनिया भर से लोग यहां आए और यहां की बादियों में, यहां की भुगोल में, यहां की संस्कृति में रच बस गए, यहां से वो वापस नहीं गए, अंग्रेजों को अगर छोड़ दिया जाए तो, तो फिर यह बसुधैब कुटुमबकम अगर हमारा है, तो 6,000 क लगता है कि बसुधैब कुटुमबकम का आइडिया ओफ इंडिया सच है, यह 6,000 करोड में जो टेंक खडिदा जा रहा है, यह आइडिया ओफ इंडिया जोटा है, और इस आइडिया ओफ इंडिया के जूट का परदाफास हम इस तरीके से कर सकते हैं, कि आप 99 करोर रुप खरीदने के लिए आपके पास पैसा है, हम इस आइडिया ओफ इंडिया को रिजेक्ट करते हैं, क्योंकि हमें यह इंडिया नहीं चाहिए, हमें वो इंडिया चाहिए, जिसके संबिधान की पहली लाइन है, हम भारत के लोग, अगर उस 6,000 करोड के टेंक से हम भारत के पाल नहीं है, 3% लोग अगर आज हायर एजूकेशन में हैं, वो पर लेने के बाद भी उनको नौकरी नहीं मिलती है, मैं JNU की ही बात करता हूँ, JNU में एड्मिशन हो जाने के बाद लगता था कि लाइफ से टल हो गया है, क्योंकि जब JNU से PhD करके निकलेंगे, तो किछ इच्छा के साथ साथ हमको रोजगार के सवाल को भी एक important सवाल बनाना पढ़ेगा, और सवाल ये है कि पहले तो सबको पढ़ाओ, और ये बात कोई गयर कानूनी, गयर संबेधानिक और anti-national बात नहीं है, ये anti-national बात इसलिए नहीं है, क्योंकि बाबा साह भीमरा अंबिद अधिकर ने एक संबिधान लिखा, और उस संबिधान में कहा कि अंबानी का बच्चा और जो फुटपात के पास जूता सिल रहा होता है, मोची उसका बच्चा दोनों बराबर है, अगर दोनों बराबर है, तो दोनों के अधिकार को बराबर करो, या तो उसके बच्चे को स फसना नहीं चाहते हैं, हमारे पास एक political vision है, हम simple सी बात कहना चाहते हैं, या तो सब को रजगुला खिलाईए, अगर आपके पास पैसा है, अगर आपके पास पैसा नहीं है, तो सब को सुखी रूटी खिलाईए, इसमें क्या दिक्कत है, आप इस देश के budget का इस्तेमाल क्या करते हैं, उसको देखने की जरुरत है, जितना पैसा आप रक्षा budget पे खर्च कर रहे हैं, उसका 3% काट करके आप सिक्षा पे खर्च कर दीजिये, उसका budget का दस्वा हिस्सा सिक्षा के उपर खर्च हो जाएगा, GDP का 6% सिक्षा पे खर्च हो जाएगा, और पास education है, वो तैय नहीं करेंगे. Idea of India इस देश के अंदर जो सुदूर देहात में बैठा हुआ इनसान है, जिसके पास आज तक विजली नहीं पहुची, लेकिन कोका कोला पहुच गया, वो लोग तैय करेंगे कि Idea of India के आरुगों. हम लोग ऐसे समय में हैं जहां बार-बार हमको भूलाने की और भटकाने की कोशिश की जाती है. बस अंतिम बात बोलते अपनी बात को खतम करूँगा, बिध्यार्थियों के उपर हमला यह है, कि हमारे यहां एक बहुत ही पुराना चलन है, कि जब कोई महला बिधुआ हो जात ान था उसको कब्जा करने पे जो ताकतवर उसके परिवार के लोग होते थे उसकी नजर रहती थी तो उसको वह कब्जा कैसे करते तो उस महिलाको डै pyakos जब महिला को डाइन बता दिया तो उसके उपर अब कुछ भी अत्याचार होगा तो पूरे सोसाइटी की संपेथी उसके साथ नहीं होती थी इतने में उसका देवर जो है उसके साथ दुसकर्म भी करता था और जब भी वो बोलती थी तो लोगों को यहें लगता था कि यह कर दिया जाएगा तो आपके आंदोलन को डिलिज्टिमेट कर दिया जा सके आप कोई भी सवाल उठाएं तो उस सवाल के साथ आम जंता कनेक्ट नहीं कर पाए इसलिए इतनी बड़ी कॉंस्पिरेशी की गई है और विद्यार्थियों को निशाना क्यों बनाया गया है यह जो पकरने की इनकी कोशिश है यह हमको पकर नहीं पाते इसके साथ-साथ एक और दिक्कत है बरी महनत से हम लोग पढ़ाई करके जेनी पहुंचे हैं तो जब हम लोग कुछ बोलते हैं तो लोग कन्विंस भी हो जाते हैं एक बात मैं आपको बता दूँ एक बार एक जन समाज का सच है इसलिए हमने लिखा है बुला यह बात तो तुम ठीक कह रहे हो तो यही सच लिखने के लिए तुम मारे जाओगे सही बोलने के लिए तुम मारे जाओगे क्योंकि क्योंकि तुम्हारी कभीता सुनकर मैं भी कन्विंस होने लगा था यही इस देश की स्थिति है कि हम लोग जो बात कर रहे हैं उससे इनका ही जो vote wink है इसका ही जो mass base है वो convince होना शुरू हो गया है इसलिए मैं कभी नहीं कहता हूँ कि RSS और BJP minority के खिलाफ है RSS और BJP इस देश के अंदर majority के खिलाफ है क्योंकि इस देश में majority गरीबों का है इस देश में minority बिरोधी religion के base पे है लेकिन अगर economy के base पे आप देखेंगे तो यह majority बिरोधी सरकार है और इस majority बिरोधी सरकार को अगर आप सही तरीके से expose नहीं करेंगे तब यह majority का सरकार बनाता रहेगा अगर इसको आप सही से expose करेंगे तो यह सरकार minority की हो जाएगी और minority की सरकार इत्पाक से democracy में चलती नहीं है इसलिए हम democracy के पक्ष में हैं constitution के पक्ष में हैं बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम लोगों का हम लोगों के जाएगी